नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि Cladoxim 200 टाबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है Cladoxim 200 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए और Cladoxim टाबलेट की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि Cladoxim टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Cladoxim एक brand name है Cladoxim टाबलेट के अंदर दो दवाओं का combination होता है Cladoxim टाबलेट के अंदर salt composition cefcodoxin 200 mg और potassium clavulinate 125 mg होता है Cladoxim एक antibiotic दवा है Cladoxim टाबलेट का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर, या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी Dr. Cladoxima Tablet को लेने की सला दे सकता है. शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है. इसलिए बुखार होने पर भी Dr. Cladoxima Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स है जिनमें आपका Dr. Cladoxima Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Cladoxima Tablet की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Cladoxima Tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बध़जमी होना, त्वचा पर रैशिस होना, त्वचा पर खुजरी होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्स Cladoxima Tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की Cladoxima Tablet को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। Cladoxima Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Cladoxima Tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। Cladoxima Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको Cladoxima Tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। इसलिए आपको Cladoxima Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। Cladoxima Tablet viral infection होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बेमारी से पीडित व्यक्तियों में Cladoxima Tablet की डोज घटानी पढ़ सकती है। वैसे Cladoxima Tablet pregnant महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी Cladoxima Tablet का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Cladoxima Tablet को लेने की सला दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Cladoxima Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।